हैलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि pm kisan का ऑनलाइन आवेदन कैसे करते हैं। बिल्कुल नया तरीका आपको बताने वाला हूं। आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से, कंप्यूटर, लैपटॉप से pm kisan योजना का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस योजना में आवेदन करने के बाद आपको साल के छः हज़ार रुपये गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Digital Gulab Guru चैनल। वीडियो पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। pm kisan का registration करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है। गूगल के अंदर आपको लिखना है pm kisan. लिखने के बाद आपको सर्च करना है P M Kisan dot G O V dot in की सबसे जो पहली वेबसाइट आपको मिल रही है, आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है अगर आप खुद से ही pm kisan का registration करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको न्यू फार्मर registration का एक ऑप्शन मिलेगा। ये ऑप्शन जो है आपको नीचे की साइड में भी मिल जाएगा, न्यू फार्मर registration. आपको जो है अपना pm kisan का फॉर्म भरने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे पहले आपको बताना है कि आप रूरल से हैं या फिर अर्बन से। अगर आप गांव के रहने वाले हैं तो रूरल सेलेक्ट करेंगे, अगर आप टाउन शहर के रहने वाले हैं तो अर्बन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का जो नंबर है वो नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। जो भी आपका स्टेट है सभी की सभी स्टेट यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है आपको सेम कैप्चा इसके अंदर भरना है। इसके बाद आपको जो है गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी आपको इसके अंदर डालना है। अगर ओटीपी नहीं गया है तो आप रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा से ओटीपी मंगा सकते हैं। इसके बाद ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है सेम इसके अंदर आपको इस बॉक्स के अंदर भरना है और सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपके मोबाइल नंबर पे फिर से एक ओटीपी जाएगा। ये ओटीपी जो है आधार कार्ड के थ्रू भेजा जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर ये ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आपको इसके अंदर भरना है। ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसके अंदर भरना है और इसके बाद जो है वेरीफाई आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपके सामने pm kisan registration का फॉर्म इस तरीके से खुल जाएगा। कुछ डिटेल जो है आपके आधार कार्ड से यहाँ पर ले ली जाएंगी, कुछ डिटेल आपको यहाँ पर भरना होगा। जैसे कि स्टेट आपका सिलेक्ट रहेगा, यहाँ पर क्लिक करके आपको जो है अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। जब आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे तो आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर क्लिक करके सिलेक्ट करना होगा। जब आप सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे तो आपको ब्लॉक यहाँ पर क्लिक करके सिलेक्ट करना होगा। जब आप ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपका विलेज का नाम आ जाएगा, यानी गांव का नाम। आपको अपना गांव का नाम यहाँ से क्लिक करके सिलेक्ट करना है। इसके बाद जो है यहाँ पर आपका नाम और जेंडर ऑटोमेटिक रहेगा। यहाँ पर क्लिक करके आपको अपनी कैटेगरी बतानी है, आप किस कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद आपको फार्मर टाइप में क्लिक करना है और यहाँ पर बताना है कि आप स्मॉल फार्मर हैं एक हेक्टेयर, दो हेक्टेयर आपके पास ज़मीन है या फिर आप अदर फार्मर हैं यानी ज़्यादा ज़मीन है, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अगर आप स्मॉल फार्मर हैं तभी आपको यहाँ पर जो है फ़ायदा मिलने वाला है। तो आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे स्मॉल। इसके बाद जो है यहाँ पर आधार कार्ड ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा। यहाँ पर जो है आईडी प्रूफ में आधार सेलेक्ट रहेगा। आधार कार्ड का जो नंबर है वो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर भी ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर आपका एड्रेस भी ऑटोमेटिक रहेगा, आपके आधार कार्ड के थ्रू ले लिया जाएगा। अब आपका जो है पिन कोड ऑटोमेटिक आपके आधार कार्ड के थ्रू ले लिया जाएगा। आपके फादर्स का नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी। ये जो रजिस्ट्रेशन आईडी है, जो आपकी ज़मीन का जो आपका खतौनी है उस पर ये लिखा होता है। मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि ये आपको कहाँ पे मिलेगा खतौनी में। देखिए, जब आप खेत की खतौनी को ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए भूमि का विवरण लिखा होगा, उसी के नीचे जो है आपको यहाँ पर जो है लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी करके मिल जाएगा। ये जो बड़ी आईडी आपको लिखी हुई मिल रही है ये वाली, यही जो है लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी है। इसको जो है आपको पूरा पूरा कॉपी कर लेना है, जितना है ये है पूरा का पूरा कॉपी कर लेना है या फिर लिख करके रख लेना है, यही जो है आपको वहाँ पर डालना है। लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी आपको इसके अंदर डालनी है। इसके अंदर आपको जो है अपना राशन कार्ड का जो नंबर है वो डालना है। इसके बाद डेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगी, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी। यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आप pm kisan मानधन योजना को एक्सेप्ट करते हैं, अगर हाँ तो यस करिए, वरना आप नो पर भी क्लिक कर सकते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा ओनरशिप के बारे में, यानी जो ज़मीन का मालिक है, आप सिंगल मालिक हैं या फिर ज्वाइंट हैं, यानी कि अगर आपके घर परिवार में भाई है और सभी के नाम पे ज़मीन है तो आप ज्वाइंट सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर आप जो है ज़मीन के सिंगल मालिक है, कोई दूसरा उसका मालिक नहीं है, तो आप सिंगल पे क्लिक करेंगे, वरना आपको ज्वाइंट पर क्लिक करना है। अब आपसे जो है यहाँ पर कुछ आपके खतौनी जो है उसकी डिटेल मांगी जाएगी, जिसमें खाता नंबर, खसरा नंबर, एरिया, ये सब चीज़ें मांगी जाएंगी, जिसके लिए आपको जो है ऐड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो है आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे आपको सबसे पहले यहाँ पर खाता नंबर डालना है, इसके अंदर आपको खसरा नंबर डालना है, इसके अंदर जो है एरिया, जितना भी एरिया है हेक्टेयर में वो डालना है। इसके बाद आपको बताना है कि लैंड ट्रांसफर स्टेटस कब से ये ज़मीन आपके नाम पर हुई है। यहाँ पर आपको बताना है कि 2019 से पहले या फिर उसके बाद। इसके बाद जो है आपसे लैंड ट्रांसफ़र डिटेल पूछा जाएगा, यानी ये जो ज़मीन आपके नाम हुई है, क्या आपके हस्बैंड के डेथ के बाद आपके नाम हुई है, या फिर आपके फादर के डेथ के बाद आपके नाम हुई है, या फिर आपने विरासत कराया है, या फिर परचेज किया है, या फिर आपको गिफ्ट में मिला है, यानी कि किस तरीके से आपके नाम पे ये ज़मीन हुई है वो आपको बताना है। अगर आप जो है डेथ ऑफ हस्बैंड और डेथ ऑफ फादर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड मांगा जाएगा। जैसे कि मैं जिनका फार्म भर रहा हूँ उनके पिताजी की मृत्यु हो गई, उसके बाद जो है इनके नाम ये ज़मीन हुई है, तो जिसके लिए हम डेथ ऑफ फादर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप देखोगे जिस डेट को आपके नाम पे ज़मीन हुई है वो डेट आपको यहाँ पर बतानी है। इसके बाद जो है यहाँ पर आधार कार्ड का जो नंबर है आपके पिताजी का, यानी कि मैंने डेथ ऑफ फादर सेलेक्ट किया है, तो जो फादर का आधार कार्ड का नंबर है वो अब जो है यहाँ पर मांगा जा रहा है, लेकिन पहले नहीं मांगा जाता था। एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि ये आधार कार्ड का जो नंबर है वो आपसे केवल दो कंडीशन में मांगा जाएगा, जब डेथ ऑफ हस्बैंड रहेगा और डेथ ऑफ फादर रहेगा तभी मांगा जाएगा। अगर आपने विरासत कराई है, परचेज किया है, खरीदा है, तो उस कंडीशन में नहीं मांगा जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। विरासत हम सेलेक्ट करेंगे, आप देखोगे विरासत सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आधार कार्ड नहीं मांगा जा रहा है, तो हम जो है दोबारा से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सारी डिटेल आपको मिलेगी कहाँ पर, जैसे कि खाता नंबर, खसरा नंबर, तो ये सारी की सारी डिटेल जो है खतौनी में मिलती है। मैं आपको खतौनी भी ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए ये हमने खतौनी को ओपन कर लिया है। ऊपर की साइड में खाता नंबर दिखाई देगा, यहाँ पर लेफ्ट साइड में जो है खसरा नंबर दिखाई देगा, यहाँ पर जो है गाटे का कुल क्षेत्रफल हेक्टेयर में जो है दिखाई देगा, जैसा लिखा हुआ है शून्य के बाद दशमलव लगा करके सेम उसी तरीके से आपको वहां पर भी लिखना है। तो यहाँ पर आपको खाता नंबर, खसरा नंबर और एरिया इन हेक्टेयर में लिख देना है। इसके बाद आपको ये जरूर बताना है कि किस डेट को जो है ये जमीन आपके नाम पर हुई है। तो अगर आपको एग्जैक्ट डेट याद नहीं है तो आप अपने मन मुताबिक कोई भी एक डेट जब आपके पिताजी एक्सपायर हुए हैं उसके कुछ महीने बाद या फिर एक आध साल बाद की जो डेट है यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। आपको एक कैलेंडर दिया जाएगा, उस कैलेंडर की मदद से सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद पिताजी का आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर डालना है और ऐड पर क्लिक करना है। अगर आपसे आधार कार्ड का नंबर नहीं मांगा जा रहा है तो नहीं भरना है और ऐड पर क्लिक कर देना है। जो भी डिटेल मैंने यहाँ पर बताई है उन सभी डिटेल को भरने के बाद जब आप ऐड पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है आपकी ये सारी की सारी डिटेल यहाँ पर ऐड हो जाएंगी। जैसा कि आप देखोगे ऊपर की साइड में आपको दो डिटेल मैंने यहाँ पर ऐड करके दिखाया है। दोनों डिटेल को मैंने जो है सेम इसी तरीके से ऐड किया है। पहले खाता नंबर डाला, इसके बाद खसरा नंबर डाला, इसके बाद एरिया इन हेक्टेयर में डाला, इसके बाद यहाँ पर क्लिक करके ये बताया कि डेट ऑफ फादर है और इसके बाद जो है यहाँ पर वो डेट डाली, इसके बाद यहाँ पर फादर का जो आधार नंबर है वो डाला, इसके बाद ऐड पर क्लिक किया तो यहाँ पर वो चीजें ऐड हो जाएंगी। इसी तरीके से मैंने दूसरा भी जो ऐड किया है सेम यही प्रोसेस करके ऐड पर क्लिक करके ऐड कर दिया है। आपको भी जो है सेम इसी तरीके से यहाँ पर ऐड कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये जो क्लोज का बटन है आपको क्लोज पर क्लिक करना है। ऊपर जो भी मैंने डिटेल बताई है उन सबको भरने के बाद अपने खेत की नकल की जो डिटेल है उसको यहाँ पर भरने के बाद अब आपको जो है यहाँ पर अपने खेत की जो नकल है उसका एक पीडीएफ जो है 200 केबी में अपलोड करना होगा। तो जो भी आपके खेत की नकल है उसका उसको आप स्कैन करिए, उसका पीडीएफ बनाइए 200 केबी में और उसको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जिसके लिए चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपने पीडीएफ रखा है उसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे, पीडीएफ यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको जो है सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करोगे यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस होगा। इसके बाद जो है आपके सामने कुछ इस तरीके से registration सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो, और आपकी जो registration आईडी है वो भी यहाँ पर आपकी मिल जाएगी। आपको जो है इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेना है।
या फिर जो है आप इसे नोट करके भी रख सकते हो। अब जो है आपका pm kisan का registration सक्सेसफुल हो चुका है। अब अगर आप अपना स्टेटस चेक करना चाहते हो कि अभी आपके फार्म का स्टेटस क्या है, अप्रूव हुआ है कि नहीं। वैसे अभी हमने फार्म भरा है तो इतना जल्दी अप्रूव नहीं होगा, कुछ समय लगता है, लेकिन अगर आपको अभी भी चेक करना है तो आप अभी भी चेक कर सकते हो, जिसके लिए आपको जो है दोबारा से इस पोर्टल पर आना है, pm kisan के पोर्टल पर। नीचे की साइड में आपको जो है status of self registration farmer और सीएससी फार्मर मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको जो है यहाँ पर आधार कार्ड का जो नंबर है अपना वाला वो डालना है। ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है सेम इसके अंदर भर के सर्च पर क्लिक करना है। तो आपका जो है यहाँ पर स्टेटस दिखाई देगा, जैसा कि आप देख सकते हो जिनका हमने फार्म भरा है उनका नाम यहाँ पर दिखाई दे रहा है, mobile number, Aadhaar card number, और अभी जो है ये कहीं से अप्रूव नहीं हुआ है, अभी जो है पेंडिंग पड़ा हुआ है। जैसे जैसे ये अप्रूव होगा यहाँ पर जो है आपको स्टेटस भी दिखाई देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप pm kisan सम्मान निधि योजना का खुद से ही जो है registration कर सकते हैं, खुद से ही जो है ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।